नमस्कार, मैं archana. पचहत्तर साल हमारे स्वतंत्रता को पूरे हुए, तो इस सुनहरे मौके पर मैंने चार पंक्तियाँ लिखी है, आपको सुनाने जा रही। तिरंगे की शान को हम कभी मैला होने नहीं देंगे। तिरंगे की शान को हम कभी मैला होने नहीं देंगे। शहीदों ने जो खून बहाया है वो जाया होने नहीं देंगे। हम हिंदुस्तानी हैं, यह पहचान ही हमारी काफ़ी है। तिरंगा हमेशा लहराए, हर हिंदुस्तानी की यही तमन्ना है। कायरो, आँख उठाकर तिरंगे को देखने की हिम्मत भी मत करना। अभी भी शिवाजी महाराज, सावरकर, नेताजी, रानी लक्ष्मीबाई का खून हम में दौड़ रहा है, ये मत भूलना। याद करना देश के गद्दारों का कत्ल, हिंदुस्तानी होने का गर्व और फर्ज हम हमेशा निभाएंगे। नमन करते उस भारत माता को, उसकी आन बान शान को इस तिरंगे की तरह हमेशा लहराएंगे। कसम खाते हैं इस तिरंगे को कभी झुकने नहीं देंगे। कसम खाते हैं इस तिरंगे को कभी झुकने नहीं देंगे। झंडा ऊंचा रहे हमारा, आन बान शान हमारा। झंडा ऊंचा रहे हमारा, आन बान शान हमारा। एक भारत माँ की पुत्री है जो अपने पिता से क्या कह रही है, सुनिए। भारत माँ की मैं हूँ सुपुत्री, अभिमान हूँ इस देश का। भारत माँ की मैं हूँ सुपुत्री, अभिमान हूँ देश का। बाबा मैं गुरूर हूँ आपका, कमज़ोर मुझे ना समझना। बाबा मैं गुरूर हूँ आपका, कमज़ोर मुझे ना समझना। मैं तो कल की कल्पना चावला सायना नेहवाल हूँ ना। मैं तो कल की कल्पना चावला सायना नेहवाल हूँ ना। बेटे जैसा बेटी को भी उतना ही प्यार दो ना। बेटे जैसा बेटी को भी उतना ही प्यार दो ना। देवी जिसकी पूजा हम करते वो तो कभी बच्ची ही होगी। देवी जिसकी पूजा करते वो तो कभी बच्ची होगी। मैं भी खुद को सिद्ध करूं इतना विश्वास मुझ पे रखो ना। मैं भी खुद को सिद्ध करूं इतना विश्वास मुझ पे रखो ना। भारत माँ की मैं हूँ सुपुत्री, भारत माँ की मैं हूँ। जय हिंद।